Hi friends, welcome to the desk, Deva English Spoken Class. Friends, have you ever heard the word else? Yes, आपने सुना भी होगा, नहीं भी सुना होगा, तो आज हम चर्चा करेंगे उसी else पर, कि else का इस्तेमाल हम sentences में किस तरह से करते हैं, और किस तरह की sentences के लिए हम else का इस्तेमाल करते हैं. ठीक है friends, तो let's start the class of the day. Else का मतलब क्या होता है? Else का मतलब बहुत कुछ होता है. हर sentences में हम else का इस्तेमाल करते हैं वक्त उसका अर्थ बदल जाता है. सिर्फ हम ये बोल देंगे कि else का मतलब कुछ और, कोई और, दूसरा तो ठीक नहीं होगा. क्योंकि हर sentences में किसी और चीज के लिए else का इस्तेमाल हम करते हैं. हर sentences में else का मतलब बदल जाता है. ठीक है friends? तो हम सबसे पहले ये जानेंगे कि else का इस्तेमाल हम किस तरह की sentences में करते हैं. सबसे पहले any, every, no, some से शुरू होने वाले शाब्द के बाद और how, what, where, who, why के बाद कई बार else का प्रयोग किया जाता है. ठीक है friend? ठीक है friend? तो else का इस्तेमाल हम इन सारे question notes जो आपियों ने बताया, उसके बाद भी हम कई बार sentences में करते हैं. ठीक है friend? तो else का इस्तेमाल हम एक एक करके sentences द्वारा समझेंगे. ठीक है friend? तो हाईए हम इन sentences पर नज़र डालते हैं कि else का इस्तेमाल हम किस तरीके से करते हैं. बाकी सब ठीक है. Everything else is okay. उसे और कुछ या दूसरा कुछ चाहिए. He needs something else. दो तीन लोगों को छोड़ कर बाकी सब ही को ये पसंद आया. Except for two or three persons, everyone else liked it. क्या तुम्हें कुछ और चाहिए? Do you want anything else? मुझे कुछ और नहीं चाहिए. I need nothing else. या I want nothing else. दूसरा कौन हो सकता है? Who else can be? तुम्हें और क्या चाहिए? What else do you need? या What else do you want? मैं और क्या कर सकता हूँ? What else can I do? मैं और क्या कर सकता था? What else could I have done? Friends, done में ये की जगा के लिखा गया है. वा तुमसे मिलने आया था. और किसलिए आएगा वा? He had come to meet you. Why else would he come? मुझे लगता है तुमने किसी और की कमीज पहनी है. I think you are wearing someone else's shirt. तो देखा दोस्तों आपने किस तरह से हम अलग अलग तरह की sentences को आपके सामने रख के उसका English बनाया हमने. और उमीद करता हूँ कि आपको अच्छी तरह से समझ में आ गया होगा कि else का इस्तमाल हम किस तरह की sentences के लिए और कैसे करते हैं. ठीक है friends? तो उमीद करता हूँ कि अब आप else का इस्तमाल करते बाद कोई घलती नहीं करेंगे और सही तरह के साब else का इस्तमाल करेंगे. ठीक है friends? तो आज के लिए इतना ही और जाते जाते मैं फिर से ये खहना चाहूँगा कि friends अगर आपको English सिखना ही है तो आप हमारा रोज का वीडियो देखो अगर आप हमारा रोज का वीडियो देखोगे तो आप शर्तिया English बोलना सिखोगे. ठीक है friends? तो आप तक हमारा देखने के लिए thanks, thanks a lot, धन्यवाद.